नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। कहा यह जा रहा था कि बिहार रिकवर हो चुका है। रिकवर इसलिए हो चुका है क्योंकि कोरोना पेशेंट की जो रिकवरी के बाद घर भेजने का सिलसिला है वो भी जारी हो गया था। दो दिनों तक कोई केसेस नहीं आए, लेकिन अचानक से मंगलवार को छः नए केस सामने आते हैं, जिसमें कि चार सिवान से होते हैं और दो बेगूसराय से होते हैं। तब अचानक लोगों के दिलों की धड़कनें बढ़ जाती हैं क्योंकि केस अड़तीस हो जाते हैं। उसके बाद बुधवार की रात तक खबर आती है कि एक और कोरोना पॉजिटिव मिला है जो कि नवादा ज़िले का है। उसकी ट्रैवल हिस्ट्री दिल्ली से थी। अब जो है कि उनतालीस हो जाती है। उनतालीस होने के बाद फिर एक खबर आती है और वो खबर आती है सिवान से ही कि सिवान में चार और महिलाएं कोरोना पॉजिटिव पाई गई हैं, चार और नए केसेस मिले हैं। तो सिवान में संक्रमण सबसे तेज़ी से फैल रहा है। कोरोना एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक बहुत ही तेज़ी से फैलता जा रहा है, जिस पर नकेल नहीं कसी जा पा रही है। स्वास्थ्य विभाग लगातार इसको रोकने में लगा है, चेन को ब्रेक करने में लगा है, लेकिन वो संक्रमण बढ़ता ही जा रहा है। तो कहा यह जा रहा है कि अब सिवान बिहार का वुहान शहर बनने जा रहा है, क्योंकि वुहान शहर इसलिए बनने जा रहा है क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग इफेक्टिव हो रहे हैं कोरोना के इस चेन से। एक शख्स ओमान से आता है और वो अपने साथ कोरोना वायरस को लेकर के आता है। उसके बाद उसी घर के चार और लोग पॉजिटिव हो जाते हैं, हो जाती है संख्या पाँच। उसके बाद चार और लोग उसी परिवार के संक्रमित हो जाते हैं, फिर संख्या बढ़कर हो जाती है नौ। और पहले से जो केसेस थे वो तो चल ही रहे थे। तो सिवान में अब कुल देखा जाए तो दस और चार मिलाकर के चौदह केसेस सामने आ चुके हैं कोरोना पॉजिटिव के। तो सिवान में सबसे ज़्यादा संक्रमण हो रहा है। इसी बीच खबर ये भी आई कि देर रात तकरीबन सौ लोगों को बसों में भर भर करके ले जाया गया। कहाँ ले जाया गया? तो उनको जांच सेंटर पर ले जाया गया, जहां पर कोरोना के जांच के लिए जो ब्लड सैंपल लिए जा रहे थे वहां ले जाया गया। सिवान में हालात कुछ ऐसे हैं कि पंजवार गांव के साथ साथ कई गांवों को सील कर दिया गया है और वहां से पूरी तरह से लॉकडाउन कहना गलत हुआ क्योंकि लॉकडाउन से भी ऊपर पूरी तरह से कंप्लीट कर्फ्यू लगा दिया गया है। वहां पर ना किसी की एंट्री हो सकती है, ना ही वहां से कोई बाहर जा सकता है। सिर्फ प्रशासनिक लोग जो कोरोना के प्रकोप को हटाने में काम कर रहे हैं, लगातार कोरोना के इस युद्ध में अपना योगदान दे रहे हैं, वही आज जा सकते हैं। अब कोरोना को लेकर के सिवान को वुहान शहर की तरह देखा जाने लगा है क्योंकि वहाँ पर संक्रमण जितनी तेज़ी से फैल रहा है, अगर ऐसा ही होता रहा तो फिर सिवान में और भी ज़्यादा केसेस सामने आएंगे। अगर बिहार में मौत के आंकड़े की बात कर लें तो अब तक एक शख्स की मौत हुई है और वो शख्स मुंगेर का रहने वाला था। उसके बाद वो अपने पीछे कई और लोगों को भी संक्रमित कर गया था। उसी के परिवार के कुछ लोग संक्रमण के शिकार हो गए थे। अब ऐसा ही कुछ हो रहा है सिवान में भी, सिवान में भी संक्रमण इसी तरह से बढ़ रहा है। मुंगेर में अब तक सात लोग संक्रमित हो चुके हैं, एक की डेथ हो चुकी है, पांच लोग रिकवर हो चुके हैं। सिवान में अब तक चौदह हो चुके हैं और पांच लोग रिकवर हो चुके हैं। पटना में पाँच और पांचों के पांचों रिकवर हो गए। गया में पांच, रिकवरी की कोई खबर नहीं है। गोपालगंज में तीन, वहां भी रिकवरी कोई खबर नहीं है। नालंदा में दो अभी रिकवर नहीं हुए हैं। बेगूसराय में तीन केसेस मिल गए, पहले एक मिला फिर बाद में दो और केसेस पाए गए, तो तीन केसेस हो गए हैं, किसी की रिकवरी अभी तक नहीं हुई है। सारण में एक, लखीसराय में एक, भागलपुर में एक और अब नवादा में भी एक कोरोना संक्रमित पाया गया है, उसके भी कॉन्टैक्ट्स को खंगाले जा रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह होती है कि जब कोई कोरोना संक्रमित पेशेंट होता है तो वो अपने साथ साथ जितने लोगों के भी संपर्क में आता है सभी को वो इन्फेक्टेड कर रहा होता है। उस दौरान किसी को पता नहीं चलता है और जब जांच होती है, अगर सपोज कि कोई कोरोना पॉजिटिव पाया जाता है तो उसके संपर्क में आने वाले जो लोग भी उसके संपर्क में आ सकते हैं वो कोई भी हो सकता है। सबसे पहले उसका परिवार और उसके बाद उसके गांव के लोग, उसके इलाके के लोग और कोई भी जो भी उसके संपर्क में आया हो। तो इस तरह से सिवान में अगर अब तक के चौदह केसेज आ चुके हैं, जिसमें कि नौ केसेज एक ही परिवार से हैं, तो वो कहीं ना कहीं बड़ी बात है। हो सकता है कि वो शख्स और उनके परिवार के और भी लोग बहुत लोगों के संक्रमण में आए होंगे, संपर्क में आए होंगे। इसीलिए कहा जा रहा है कि सिवान अब बिहार का वुहान बनता जा रहा है। आप LiveCities के साथ बने रहिए, हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए, Facebook पेज को लाइक करिए और विस्तार से खबरों को पढ़ने के LiveCities डॉट इन पर जाएँ। धन्यवाद।